नेम 377 के अधीन सभापडपल रेखे जाने वाले मामलों के संबन में अध्यश्पीट द्वारा की जाने वाली खोशन जिन मानने सदस्यों को आज नेम 377 के अधीन मामलों का उठाने की अनुमदी प्रदान की ही हो वे अपने मामलों को अनुमदी पाट की 20 मिनिट के अंदर वेक्तिकत रूप से सभापडल पर रिखे दें थैनिवाद आइटन नमबर 18 और 19 श्री इमदियास जलील श्रीया आपने सप्लेमेंटरी डिमांज के उपर मुझे बोलने का मौका दिया है मैं महराश्टा के एक मराटपाड़ा इलाखे से आता हूँ जिसे हम सुसाइट कैपिटल आफ इंडिया भी कह सकते है उसकी वज़ा ये है कि आप जब सरकार के अंदर आए थे तो आपने ये दावा किया था कि हम किसानों की आए दुगनी करेंगे लेकिन दुगनी होने की बजाए उनकी आत्महत्या किस तरीखे से दुगनी तिगनी और चौगनी हो गई है ये आकड़ों के साथ मैं बताना चाहता हूँ हिंदुस्तान का एक बहुत छोटा सा शेत्र है सिर्फ उसी के आकड़े मैं बताना चाहता हूँ मराटवड़ा के और इस मराटवड़ा के शेत्र में जैनवरी से लेके नवंबर तक नवंबर तक एक हज़ार किसानों ने आत्मातिया की है जिसके अंदर औरंगाबाद जो मेरा चुनावी शेत्रा आता है एक सो साथ किसानों ने आत्मातिया की नादेड में एक सो तिरसट किसानों ने बीड में दो सो तिर्पन किसानों ने उसमानाबाद में 60 किसानों ने ऐसे कुन मिलाकर सिर्फ एक छोटे से शेत्र की अगर हम बात करें तो एक हजार किसानों ने आत्मात्या की है मैं आप से ये पूछना चाहता हूँ कि अगर हम किसानों के बारे में इतनी बड़ी बड़ी बातें करते हैं तो आफिर ये किसान इतनी आत्मातिया कैसा कर रहे हैं और सिफ एक छोटे से शेत्र के बारे मैं बात कर रहा हूँ अदेक्ष महोदे आप ये नारा लगाते हैं कि सबका साथ सबका विकास आप मेरा विकास कैसा कर रहे है मैं आपको बताना चाहता हूँ आखड़ों के साथ आप इस financial year में budgetary allocation for ministry of minority affairs को कितने percent से घटाए है तो 38.3 percent से आपने minority का budget घटाए है 2023-2024 का जो budget estimate था वो 5,020 करोर रुपिय था उसको कम करके आपने 3,097 करोर कर दिया मुझे मालूम है कि आप हमें थोड़े थोड़े दिनों के बाद खुश करने के लिए नई-नई schemes लेके आते हैं आज 10 schemes आप कह रहे हैं कि minority's के लिए हम चलाते हैं लेकिन उनके लिए funding उनके लिए budget allocation कैसा घटाया जा रहा है हर साल आप देखिए pre-matric scholarship 2023-2024 में ये budget पिछले साल 1425 करोर रुपिय था अब उसको घटा कर महत 433 करोर रुपिय कर दिया गया है और आप जानते हैं कि pre-matric scholarship का मतलब ये है कि जो बच्चे स्कूल के अंदर आज सबसे जादा ड्रॉप आउट किसका है तो हमारे बच्चों का ड्रॉप आउट है आज स्कूल लेवल के उपर और वो scholarship का भी amount आपने किस हद तक कम कर दिये है merit का means based scholarship पिछले साल आपका budget allocation कितना था तो 365 करोर रुपिय था उसको घटा कर 355 करोर रुपिय से आपने सिर्फ 44 करोर रुपिय के उपर लेकर आ गए है दूसरी सारी schemes है जिसको नाम बड़े खुबसूरत दिये गए है नई उडान नया सवेरा लेकिन budget हर टाइम आप कम करते जा रहे हैं और फिर ये नारा लगा रहे हैं कि आप सब का साथ सब का विकास करने की बात कर रहे हैं अध्यक्ष मोहदे महंगाई को लेकर पंध्यप्रधान जी से मैं आपके जरीए सवाल करना चाहता हूँ मैं जैपूर गया था वहाँ पर बड़े बड़े होर्डिंग्स और पोस्टर्स लगे हुए थे जिसके ओपर आदर्मिया पंतप्रधा नरेंद्र मोदी साहब की तस्वीर थी उसके बाजू गया सिलेंडर था उसके नीचे लिखा हुआ था मोदी की गैरेंटी सारे 400 रुपिये हम सरकार में आ गए तो मध्यप्रधेश और राजस्तान के अंदर हम सारे 400 रुपिये के अंदर गया सिलेंडर बेचेंगे मैं आपके सरिये मंत्री साहब से पूछना चाहता हूँ आदर निया करार साहब से आपके महराश्टा के अंदर क्यों नहीं दे रहे हैं? हमें नहीं दे रहे हैं? कम असकम आप भर की एजनता पार्टी के लोगों को साड़े चार सो रुपये में दे दी जगा सिलेंडर? यानि कि आप कम करना चाहे तो कर सकते हैं? लेकिन हर चीज़ को आप चुनाओ के नजर ये से हमें कैसा फाइदा मिल सकता है? ये देखने की कोशिश कर रहे हैं अगर हम बात करें तो हर जगा आपने कांट्राक्ट सिस्टम शुरू करके रखा हुआ है इसका फाइदा सिर्फ ठेकेदारों को हो रहा है, बाकि किसी को नहीं हो रहा है EPS 95 के जो पेंशनर्स है, जिन्होंने बीस साल, तीस साल काम किया है, आपने भी कई मरतबा इस मुद्दे को उठाए है वो पूरे के पूरे यहाँ पर तल्ट से जन्तर मंतर के ओपर आंदोलन कर रहे है उन्हें पेंशन कितनी दी जा रही है, फाइनेस मिनिस्टर साथ सुनिए, आच सौ रुपिये, हजार रुपिये, बारा सौ रुपिये, पंदरा सौ रुपिये यह पेंशन अमाउंट उनको हर महीना दी जा रही है, और उसके जरिये उन्हें यह कहा जा रहा है, इतने पैसों के अंदर अगर जी सके तो जीओ, नहीं तो मरो, शोर मताते क्यों हो दूसरी बात यह है, जेक्ष मोदे, आप गर्मेंट रिसीफ, कुछ आकड़ों के साथ मैं बताना चाहता हूँ, अगर पिछले साल की अगर हम तुलना करें, एप्रेल, ऑक्टोबर, बावीस, तेवीस, जी एस्टी कलेक्शन, अगर पिछले साल की तुलना उसी पीरेट के अगर इस साल करते हैं, तो जी एस्टी ड्रॉप हुआ है, सेवन परसंट, इंकम टैक्स का ड्रॉप हुआ है, दो परसंट, कॉर्परेशन का ड्रॉप हुआ है, कॉर्परेशन टैक्स का पांच परसंट, टोटल ड्रॉप, अगर एवरेज निकालते हैं, तो पांच परसंट का ये government receipts का हुआ है उसके तुलना के अंदर अगर expenditure अगर देखेंगे सेम पीरिड के अंदर तो revenue expenditure less by one percent capital outlay less by four percent तो हमारा आप से ये कहना है देक्ष महदे की इस supplementary demands के जरिये आज डिफेंस के बारे में 11,827 करोर रुपिये का supplementary demand रखा गया है हम आप से पूछना चाहते है आपकी चाइना की policy क्या है 25 पेटरोलिंग points हम खो चुके है डेंचॉंग डेंचॉंग हमारे हाथ में है क्या इसका जवाब आप दीजिएगा इसके ओपर खामोश क्यों है चाइना policy के बारे में हमारा क्या है अद्धेश महोदे इसके बारे में बता दीजिएगा वरना अगर यही हाल रहा तो आगे चलकर हम सियाचीन को भी खो डालेंगे आखरी पॉइंट एक बताना चाहता हो एक्स्टेनर फैस का बजट आपने सप्लिमेंटरी डिमांड्स के अंदर रखा है 11,72 करोड मैं आप से पूछना चाहता हूं कि वेस्ट एशिया की policy इस देश की क्या है यह देश को बताईए आज हम हंदोस्तान की सरकार से यह अपील करते हैं कि इसराइल की हम कड़ी निंदा करते हैं कि फलस्तीनियों के अंदर जो आज 20,000 बच्चों को सब महिलाओं को जो मारा गया है 12,000 लोग बेघर हो गए है जेनोसाइड हो रहा है वहां पर और हम mother of democracy बनकर बैठे हैं और खामोश बैठे हैं मैं भारत सरकार से यह अन 30 सेकंड का वक्त दीजेगा मैं आप से यह फाइनेंस मिनिस्टर साब भी औरेंगाबाद से आते हैं मैं आप से यह अनुरोद करूंगा करार साब कि औरेंगाबाद से महस 30 किलो मीटर की दूरी के उपर नाराइन पूरे गाओं है सर वहां पे 3335 ऐसे से मेरे ही कॉंसी हमारी कॉंसीट्रेंसी के ऐसे स्कूल से कि जहां पर पकी छत नहीं है टीम के शेट के नीचे बच्चे पढ़ रहे हैं और आप यह दावा कर रहे है कि एजुकेशन के उपर सबसे ज्यादा बजट एलोकेशन इस बार किया गया है तो यह पैसा जा कहा रहा है हम आप से यह सवाल क कर दो किया ंण